जय जय शनिदेव। मकर राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से आपके दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों हाजिर हैं आपका राशिफल लेकर। बात करेंगे 5 नवंबर मंगलवार का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो आइए राशिफल से पहले आज के पंचांग के बारे में जानते हैं। आज मंगलवार 5 नवंबर 2024, कार्तिक शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय छः बज के छत्तीस मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त पाँच बज के तैंतीस मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा वृश्चिक राशि में रहेंगे नौ बज के पैंतालीस मिनट सुबह तक, उसके बाद धनु राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बात करेंगे आज के मुहूर्तों की, तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा चार बज के बावन मिनट से सुबह पाँच बज के चौवालीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के तैंतालीस मिनट से बारह बज के छब्बीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा एक बज के चौवन मिनट से दो बज के अड़तीस मिनट तक। आज के दिन अमृतकाल का समय रहेगा चार बज के सोलह मिनट सुबह से लेकर छः नवंबर को सुबह पाँच बज के संतावन मिनट तक। साथ ही आज रवि योग का योग बन रहा है छः बज के छत्तीस मिनट सुबह से लेकर सुबह नौ बज के पैंतालीस मिनट तक। इस समय पर आप कोई भी शुभ कार्य प्रारंभ कर सकते हैं, आपको सफलता जरूर मिलेगी। अब बात करते हैं आज के राहु काल के बारे में। राहु काल का समय रहेगा दोपहर बाद दो बज के उनचास मिनट से शाम चार बज के ग्यारह मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत नहीं की जाती है। अब आइए जानते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो मकर राशि के दोस्तों, आज के दिन आपके परिवार में चल रही समस्या का समाधान निकल सकता है। पार्टनर की कुछ बातों को नज़रअंदाज करना होगा। आप पारिवारिक और सामाजिक कार्यों में भाग लेंगे और आपकी सामाजिक स्थिति में भी बेहतर सुधार और वृद्धि देखने को मिलेगी। आज के दिन जीवन साथी से किसी प्रकार का विवाद हो सकता है। एक बार में एक से अधिक काम करने से आपको परेशानी भी देखने को मिल सकती है। मकर राशि के दोस्तों, पूर्व में जो भी प्रेम संबंध चल रहे थे वो अधिक मजबूत और परिपक्व नजर आएंगे। प्यार आज कुछ लोगों के जीवन में दस्तक भी दे सकता है। पारिवारिक संबंधों में किसी बात को लेकर अगर कि, किसी प्रकार के मनमुटाव चल रहा था तो आज उसमें सुधार देखने को मिलेगा। आप में से कुछ लोग बच्चों की बुद्धि और खुशी का आनंद लेंगे। बुजुर्गों को थोड़ी परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। मकर राशि के दोस्तों, आज व्यापार और नौकरी में परिवार का सहयोग मिलेगा। कार्य क्षेत्र में सोच समझ कर बोलें, तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे। व्यापार में लाभ के योग बन रहे हैं। आप घर में इस्तेमाल होने वाली चीज़ें आज खरीदने का प्रयास करेंगे। आज के दिन अपनी सोच को बेहतर और सकारात्मक बनाकर रखें। किसी विश्वसनीय व्यक्ति का सहयोग भी आज आपको मिल सकता है। आपका साथी, आपका जीवन साथी आज संवेदनशील मूड में रहेगा। अपनी भावनाओं का और उनकी भी भावनाओं का सम्मान करें।
आज अगर आप कोई नया वाहन खरीदने की योजना बना रहे हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं। नए वाहन की प्राप्ति का योग बन रहा है। अपनी सेहत का भी आज के दिन विशेष ध्यान रखें। शुभ चिंतकों के सहयोग से स्थिति जल्द ही नियंत्रण में आ जाएगी। पुराना भुगतान भी मिलने की संभावना बन रही है। बातचीत में संतुलन बनाकर रखें। किसी पैतृक संपत्ति का लाभ मिल सकता है। आज कार्य क्षेत्र में नए समीकरणों के कारण आप पूरे समय व्यस्त नजर आएंगे। आज के दिन कुछ रुके हुए प्रोजेक्ट अब आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। नौकरी पेशा लोगों को प्रमोशन मिलने की संभावना बन रही है और मनचाहे स्थान पर ट्रांसफर भी हो सकता है। व्यावसायिक विकास योजनाओं को नया रूप देने का प्रयास करेंगे। साथ ही आज आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और आप संपत्ति या वाहन में निवेश कर सकते हैं। मकर राशि के दोस्तों, आज आपको अलग-अलग स्तरों पर थोड़ी सी मुश्किलों का सामना भी करना पड़ेगा। इस दौरान शांत और सकारात्मक रहना आपके लिए जरूरी है। खासकर दोपहर के बाद आपकी स्थितियों में बदलाव देखने को मिल सकता है। टकराव से बचें। साथ ही विद्यार्थियों को सफलता प्राप्ति के योग बने हुए हैं। दोस्तों की मदद से पुराना कर्ज वापस मिल सकता है। आज आपको अपने परिवार के सदस्यों के साथ अच्छे संबंध बनाए रखने की आवश्यकता हो सकती है। साथ ही आज आपको आय का एक अतिरिक्त स्रोत मिल सकता है। संपत्ति या वाहन की खरीदी बिक्री में लाभ देखने को मिलेगा। व्यस्त दिनचर्या के बावजूद आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। सच के साथ रहें, झूठ से बचने का प्रयास करें। काम में जल्दबाजी या जल्दबाजी के कारण आज आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो मकर राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय शनिदेव।